Hello friends, welcome to Just for Study. दोस्तों, क्लर्क पोस्ट कोड 918 का एग्जाम हुआ था 12 दिसंबर 2021 को। उसका हम हिंदी और इंग्लिश पोर्शन देखेंगे 30 क्वेश्चंस, जो कि आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर कोई भी कैंडिडेट हिमाचल police constable की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए हमारे पास है test series. इसमें जो है 15 टेस्ट रहेंगे। 15 टेस्ट की बात करें तो ये आपको 149 में 15 टेस्ट मिल जाएंगे। इसके लिए आपको pariksha app जो है इंस्टॉल करनी पड़ेगी। pariksha app में जो आप लॉगिन करके हमारा कोड जस्ट 50 यूज कर सकते हैं। pariksha app का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में दिया है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रहता है हमारे पास choose the correctly spelled word out of the four given alternatives. तो हमने करेक्टली स्पेल्ट वर्ड देखना है। तो पहला क्वेश्चन रहता है, इसमें जो करेक्टली स्पेल्ट वर्ड है वो है ऑप्शन बी स्ट्रिजेंट। इसका अर्थ होता है दृढ़ या कठोर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें जो करेक्टली स्पेल्ट है वो कौन सा है? ऑप्शन ए ऑस्ट्रासाइज। इसका अर्थ रहता है समाज से बाहर निकालना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसमें जो करेक्टली स्पेल्ट वर्ड है वो है ऑप्शन सी फिकल यानी कि चंचल। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसमें जो करेक्टली स्पेल्ट है वो है ऑप्शन ए सबसाइड। नेक्स्ट रहता है, इसमें जो करेक्टली स्पेल्ट है वो है ऑप्शन डी डिस्टिंक्शन। नेक्स्ट जो पांच क्वेश्चन रहते हैं इसमें दिया है choose the most appropriate option out of the four given alternatives. तो 107 क्वेश्चन नंबर है, would you mind dash to the principal how the trouble started. इसका सही आंसर रहेगा would you mind explaining to the principal how the trouble started. When the morning dash the murder was discovered. इसका सही आंसर है when the morning came the murder was discovered. He did not register his dash to the proposal. इसका सही आंसर रहेगा option D he did not register his dissent to the proposal. In large cities people are cut dash from nature. सही आंसर रहेगा इसका option C in large cities people are cut off from nature. Let's make up our quarrel and be friends again. इसका इसका जो है ऑप्शन ए सही आंसर है।
नेक्स्ट फोर क्वेश्चन रहते हैं, five question, choose the most appropriate option out of the four alternatives which best conveys the meaning of the given expressions. तो पहला रहता है हमारे पास question, a man who is having the qualities of women. इसके लिए जो वर्ड रहता है वो रहता है effeminate, option C. Place which provides both board and lodging, इसके लिए जो वर्ड रहता है वो रहता है inn. To surround with armed forces, इसके लिए जो वर्ड रहता है वो रहता है बिसीज, यानी कि घेरा डालना। A cure for all diseases को बोलते हैं पेनेशिया, यानी कि रामबान। A tumour which is not likely to spread, इसके लिए जो करेक्ट आंसर रहता है वो रहता है ऑप्शन ए। नेक्स्ट जो फाइव क्वेश्चन है, choose the most appropriate option out of the four alternatives which is opposite in meaning to the given word. Given word का हमने अपोजिट देखना है। तो पहला रहता है हमारे पास विंडिकेट, इसका जो अपोजिट रहेगा वो रहेगा कंडेमन, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कन्वीन, यानी कि बुलाना, इसके लिए जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा कैंसिल करना। इनिमिकल, इसके लिए जो करेक्टली जो उसका अपोजिट मीनिंग रहेगा वो क्या रहेगा, वो रहेगा फ्रेंडली। आर्टिफिशियल यानी कि कृत्रिम, इसका जो अपोजिट रहेगा नेचुरल। कल्पेबल आपराधिक, इसका जो करेक्टली सॉरी इसका जो अपोजिट रहेगा करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा option D defendable. Next question रहते हैं शुद्ध शब्द चुनिए। तो इसमें शुद्ध शब्द है गिरिंदर। नेक्स्ट में जो शुद्ध शब्द है वो है ऑप्शन बी अत्युत्तम। नेक्स्ट क्वेश्चन में जो शुद्ध शब्द रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी निर्जल। नेक्स्ट क्वेश्चन में ऑप्शन ए उन्नति। नेक्स्ट में रहेगा ऑप्शन डी अधिकांश। नेक्स्ट फाइव क्वेश्चन है सही अर्थ चुनिए। सही अर्थ हमने देखना है। क्रेडिट का अर्थ रहता है जमा, ऑप्शन ए। अलॉटमेंट, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए दृष्टि।
रिप्रेजेंटेटिव, इसका अर्थ रहता है प्रतिनिधि। कंपनसेशन, कंपनसेशन का अर्थ रहता है मुआवजा। ऑप्शन बी एडजर्नमेंट यानी कि स्थगन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नायिका का संधि विच्छेद है। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी ने जमा इका। दही का तत्सम है दधि। बाबू का स्त्रीलिंग है बाबुआइन। भीख का जो बहुवचन रहता है वो रहता है भीख। आजीवन में जो समास है इसमें अवयवी भाव समास है, प्रथम पद जो है प्रधान है। व्यक्ति की भाववाचक संज्ञा है व्यक्तित्व। गर्म का विशेषण है गर्मी। सगुण में उपसर्ग है, इसमें उपसर्ग है सौ। कान का पर्यायवाची है करण। चोली दामन का साथ मुहावरे का जो अर्थ रहता है वो रहता है पक्का साथ, तो ऑप्शन ए सही आंसर है। वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।